जैसे ही गर्मियाँ आती है तो हम ढेर सारे तरह तरह के पापड़ बनाने लगते हैं, तो उनमें से ही एक की रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत आसान तरीके से, एकदम परफेक्ट, और आप इनको ना साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, हम लेंगे पानी। तो यहाँ पर हम आठ कप पानी लेंगे। आप कप या कटोरी शुरू में ही सेट कर ले और उसी से हमें सारा मेजरमेंट करना है। तो आठ कप पानी लिया है, इसमें डालेंगे हम चार चुटकी के समथिंग खाने वाला सोडा, मीठा सोडा और नमक डालेंगे। नमक यहाँ हम बहुत कम डालेंगे क्योंकि जब पापड़ सूखते हैं ना तो वो फिर खारे हो जाते हैं, तो इसलिए नमक शुरू में ही आप कम डालें। इसको देखिए इस तरह से गर्म होने देंगे। उसके बाद यहाँ डालेंगे एक कप सूजी। आप जिस भी बर्तन से पानी मेज़र कर रहे हैं ना उसी से आपको लेना है। और अब इसको ना चलाते हुए बबल्स नहीं बनना चाहिए इसमें और गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए जब तक हम इसको पकाएंगे। तो देखिए पाँच छः मिनट के लिए यहाँ मैंने इसको पका लिया है और कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी इसमें आ गई है। छः मिनट ही पकाना है, उसके बाद ना ये एकदम परफेक्ट हमारा घोल बन जाएगा। उसको छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। गैस को बंद कर दिए। यहाँ थोड़ी सी काली मिर्च लेंगे और दो चम्मच हम लेंगे जीरा छोटी चम्मच से, और अब इसको ना कूट लेंगे। आप इसमें ना चिली फ्लेक्स यानी कि जो लाल मिर्च होती है ना सूखी वाली, उसको भी कूट करके डाल सकते हैं और साबुत जीरा डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ काली मिर्च का यूज़ कर रही हूँ। ये डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है और जीरा और काली मिर्च दोनों ही ना डाइजेशन में हेल्प करते हैं और वेट लॉस में भी करते हैं। तो जब हम इनको फ्राई करते हैं ना पापड़ को, थोड़े अनहेल्दी हो जाते हैं, तो इसलिए हम कुछ हेल्दी चीज़ें पहले से ही इसमें ऐड कर रहे हैं। यहाँ मैंने खाने वाला सोडा यूज़ करा है। आप चाहे तो ना आधा चम्मच पापड़ खार डाल सकते हैं अगर आपके पास है। मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि हर घर में पापड़ खार नहीं होता है और फिर लास्ट में जब पापड़ देखते हैं ना तो कुछ लोगों को लगता है कि पापड़ खार के बिना हमारे पापड़ ऐसे नहीं बनेंगे। तो देखिए यहाँ ये घोल अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। इसमें जीरा, काली मिर्च और यहाँ लिए मैंने चूड़ियाँ। तो आप ना जो डेली यूज़ की चूड़ियाँ ना उनको धोकर ले सकते हैं, पर ये मेरे पास ये रखी है, जैसे लोहा रहता ना उस तरह की ये चूड़ियाँ है। इनको कभी यूज़ नहीं करा तो फिर भी इसको वॉश करके थोड़ा सा हमने अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। और अब ना इस तरह से हम इसमें थोड़ा थोड़ा घोल डालेंगे। अगर आपको इस तरह से एक ही चम्मच में भरकर समझ में नहीं आता तो मैं ना आपको छोटे चम्मच से भी बता देती हूँ। तो बस इनको डालते से ही आपको इस तरह से उठा लेना है। इस तरह से क्या एकदम आपके ना पूरे ही पापड़ जो ना एकदम इक्वल साइज में बनकर तैयार होंगे। ये तरीका मैंने बहुत बार देखा है तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं भी इसी तरीके से आपको दिखाती हूँ। देखिए एक छोटे चम्मच लीजिए, उससे एक चम्मच भरिए और एक चूड़ी में डाल दीजिए, ये अपने आप से फैल जाएगा। और हाँ, लास्ट में ये ना जब हम थोड़ा लेट हो जाते हैं इनको डालने में तो क्या होता है, जो हमारा पेस्ट ना गाढ़ा हो जाता है। तो उसमें क्या करना, आपको बढ़िया से पानी को खोलाना है और इस तरह की कंसिस्टेंसी आ जाए ना, इतना पानी हमें डाल लेना है और फिर से आप इनको बना सकते हैं। अगर कभी-कभी पापड़ बनाते बनाते हमें कहीं जाना रहता है तो भी आप ऐसे ही कर सकते हैं, डो को रख दीजिए, उसके बाद गर्म पानी डाल करके उससे पापड़ आप बना सकते हैं। अगर आप सिंगल ही बना रहे हैं अकेले तो आप एक दो कटोरी के ही पापड़ एक साथ बनाएं, नहीं तो अगर आपके पास घर में बहुत सारे मेंबर्स हैं तो आप आधा किलो सूजी, ढाई सौ ग्राम सूजी का बना सकते हैं। देखिए सभी को बना दिया है, इनको सूखने देंगे। एक दिन के लिए पंखे की हवा में सुखाएंगे, दूसरे दिन इनको धूप में सूखने के लिए रखेंगे और कुछ इस तरह से हो जाएंगे। और इनको फिर ना हमें पलट देना है, सभी को पलट देना है। बहुत आसानी से ये पलट जाते हैं। तो देखिए ये suji ke papad जो ना इतने बढ़िया टेस्टी बन के तैयार होते हैं। इतने पापड़ हमारे तो है ना तीन दिन में ही ख़त्म हो गए हैं और अब हम बनाएंगे ढेर सारे, पर उसका वीडियो आपके पास नहीं आएगा क्योंकि वो ना सुबह शाम जल्दी जल्दी में बनाएंगे तो शूट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इनके लिए क्या एक प्रॉपर टाइम निकालना पड़ता है। तो देखिए सभी को हमने इस तरह से पलट दिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से ये अच्छे से पलटा गए हैं और इनको अब एक दिन की धूप हम और दिखाएंगे। उसके बाद जो है ना हम देखिए ये सूख गए हैं और इनका कलर थोड़ा डार्क हो गया काली मिर्च और जीरा की वजह से। अगर आप इन दोनों को ही नहीं डालते ना तो ये ना वाइट रहेंगे और ये ना फ्राई करने के बाद इनका कलर फिर से आ जाएगा। ऐसी टेंशन करने वाली कोई बात नहीं है। और आप इनको बनाकर किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के पूरे साल भर तक इनको एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए ये कितने बढ़िया लग रहे हैं। धूप में थोड़ा आपको ज़्यादा डार्क दिख रहे थे, तो देखिए इस तरह के ये पापड़ है, इतने बढ़िया लग रहे हैं देखने में, एकदम परफेक्ट और ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे, पापड़ को डालेंगे और फटाफट से फ्राई कर लेंगे। देखिए इनका कलर अब और अच्छा हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा है, उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और यहाँ देखिए एकदम क्रिस्पी क्रिस्प करारे ये पापड़ बन करके तैयार हो गए हैं। देखिए तोड़ के दिखाती हूँ, मसल के दिखाती हूँ, एकदम पतले पतले ट्रांसपेरेंट ये बने हैं। तो जो अब नेक्स्ट वीडियो आएगा ना वो भी बहुत अच्छी रेसिपी के ऊपर आने वाला है, तो आप अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, till then bye bye, thanks for watching.